shivam dubey का नाम सुन लिया होगा आपने। इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के टी-20 मैच के दौरान इस बंदे को विराट कोहली, जो कि भारतीय टीम के कप्तान, उन्होंने कहा था कि नंबर तीन पर तुम जाओ और मेरी जगह पर खेलो। फर्स्ट डाउन गए और 50 उस वक्त किसी को नहीं पता था कि ये खिलाड़ी वहां पर मारेगा जाकर पहला मौके में ही अर्धशतक। और अब श्रीलंका की सीरीज में भी जब श्रीलंका पहला और दूसरा तीसरा टी-20 मैच में तीन टी-20 मैचेस खेलने श्रीलंका के साथ इंडिया में ही, और गुवाहाटी, इंदौर और पुणे में ही तीन मैच खेला जाएगा। इसके लिए टीम निर्धारित कर दी गई है team india की, और इसमें शिवम दुबे भी हिस्सा है। तो शिवम दुबे अब हार्दिक पांड्या से इनको बहुत ज़्यादा कंपेयर किया गया, क्योंकि ये भी ऑलराउंडर हैं, भारत के युवा ऑलराउंडर हैं, और हार्दिक पांड्या जब से टीम में नहीं तब से उनकी जगह पर खेल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उन पर बहुत कंपैरिजन किया गया। इस पर आज बात करेंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी पत्रकार अमन जी। सर, आपसे मेरा सवाल ये है कि जिस तरीके से हार्दिक पांड्या के एब्सेंस में शिवम दुबे टीम में है, शिवम दुबे बहुत छोटे उम्र के हैं, बाईस से तेईस उनकी उम्र है, और पांड्या की जगह पर खेलना, उसके बाद वहां पर भी जब खिलाड़ी, जब आपको कप्तान फर्स्ट डाउन पे भेजता है कि तुम मेरी जगह पे जाकर खेलो, बहुत बड़ा रिस्क था उस वक्त भी, क्योंकि वेस्ट इंडीज हमारे सामने था, और वो मैच में भी इन्होंने अर्धशतक लगाया, और अब श्रीलंका सीरीज में भी ये खेलते नजर आएंगे, तीनों टी-20 मैचेस में ये देखेंगे।
जी। जी। बिल्कुल।
क्या लगता है कि हार्दिक पांड्या की जगह पर इनका नाम फिर से वापस जचेगा? क्या उनकी जगह पे कमी वो खलेगी तो ये पूरी करेंगे?
देखिए, बिल्कुल अ, शिवम दुबे के बारे में लगातार बातें होती रही हैं और कहा जाता रहा है कि बहुत ही आक्रामक बैट्समैन है और जब भी इनको मौका मिलेगा ज़रूर ये बड़ा धमाका करेंगे।
जी।
और नज़र भी आया केरल में जब ये खेले उसमें बहुत ही ज़बरदस्त हाफ सेंचुरी उन्होंने जड़ दी।
जी हाँ। हम्म।
तो कहने का मतलब ये है कि संभावनाएं ज़रूर हैं, लेकिन हाँ, गेंदबाजी की ज़रा से बात करना ज़रूरी हो जाता है क्योंकि शिवम दुबे को बतौर ऑलराउंडर पेश किया जा रहा है कि बहुत ही काबिल गेंदबाज भी हैं, बहुत ही काबिल बल्लेबाज भी हैं।
हम्म।
लेकिन मैं कहूँ तो गेंदबाजी में अभी वो बात नज़र नहीं आई जिसकी हम लोग तलाश कर रहे हैं। लेकिन उसी के उलट अगर देखें, हाँ, सेवेंटी बिल्कुल, तो ये वहीं अगर इसके उलट देखें तो हार्दिक पांड्या की गेंदबाजी बहुत ही मारक है।
रन 78 रन अराउंड इसने दिए थे,
वो अमूमन उस वक्त में विकेट लेते हैं जब बहुत ज़रूरत होती है।
मतलब हाँ विकेट लेके कप्तान को दे भी देते हैं, एक विकेट टेकिंग बॉलर है।
तो ये हाँ बिल्कुल, तो ये आने वाले दिनों में बहुत ही प्रतिस्पर्धा जो बहुत ही मज, जो तेज़ होने वाली है, क्योंकि हार्दिक पांड्या की वापसी भी ज़रूर होगी टीम में और बहुत जल्द होने वाली है। और ऐसे में उनकी कुछ दिनों पहले एंगेजमेंट भी हुई है। तो ये सब चीज़ें लगातार देखने को मिल रही हैं कि अब हार्दिक पांड्या को लेकर लगातार चर्चाएं बनती हुई नजर आ रही हैं।
जी हाँ।
ऐसे में शिवम दुबे को अगर मौका मिलता है तो क्या वो अपनी जो है उपस्थिति दर्ज करा पाएंगे? हालांकि उनको पाँचवें छठे राउंड पर खेलने के लिए भेजा जाता है तो उस वक्त बहुत ज़्यादा ओवर नहीं बचे होते हैं। और देखिए बीस ओवर का सिर्फ महज ये गेम है, वहाँ पर आपके लिए संभावनाएं कम होती हैं, लेकिन जो मौका मिले आपको उसमें आप अपने आप को प्रूफ करके दिखा दीजिए, ये इसकी ज़रूरत है।
जी।
तो क्या शिवम दुबे अब वो करिश्मा कर पाएंगे?
हम्म।
क्या शिवम दुबे अपनी लय को अब वापस पा पाएंगे? और सब जब जिस तरह से हाफ सेंचुरी झड़ी उन्होंने टी-20 सीरीज में बांग्लादेश के खिलाफ, वेस्ट इंडीज के खिलाफ, उस तरह से क्या एक बार फिर जलवा दिखा पाएंगे?
जी। हम्म, वेस्ट इंडीज।
क्या उस तरह से फिर एक बार अपनी लय को बरकरार रख पाएंगे? तमाम सारे सवाल हैं, लेकिन कुल मिलाकर प्रतिस्पर्धा कड़ी होती चली जा रही है। मैं ये कहना चाहता हूँ क्योंकि जिस तरह से अभी रोहित बाहर हैं, शिखर धवन अंदर आए हैं, शिखर धवन पे भी एक तरीके से हम कहेंगे प्रेशर है प्रदर्शन का, अगर वो नहीं करते तो फिर एक बार फिर रोहित शर्मा और राहुल नजर आएंगे ओपन करते।
जी। बिल्कुल प्रेशर है।
तो यानी कि अब आपको अपनी जगह बचाने के लिए बहुत जद्दोजहद करने की ज़रूरत है। ऐसे में शिवम दुबे की बात करें, उनको भी मौके दिए जा रहे हैं, पाँच छः सात मैच मुकाबले वो भी खेल चुके हैं, लेकिन जब हार्दिक पांड्या आएंगे तो क्या उनको मौका मिलेगा और क्या अपने प्रदर्शन से वो ये साबित कर पाएंगे कि मैं टीम में रहने का हकदार हूं, क्योंकि आने वाले दिनों में यानी कि पाँच छः महीने जैसे गुजरेंगे उसके बाद टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप सामने खड़ा होगा, तो ऐसे में एक ऑलराउंडर की जो सख्त ज़रूरत है team india को, यानी जो मीडियम पेस भी करा दे और वक्त आने पर बड़ी बल्लेबाजी भी करते।
जी हाँ। बिल्कुल।
मुझे लगता है हार्दिक पांड्या से बहुत ही टफ इनका कॉम्पिटिशन है, बहुत टफ।
जी। और काफी लंबा वक्त लगेगा इनको हार्दिक पांड्या, क्योंकि जब, जब तक ये सीखेंगे आई थिंक पांड्या वापसी कर चुके होंगे।
जी जी बिल्कुल, और यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि बहुत कम इनके पास टाइम है, बहुत कम इनके पास अब वक्त बचा है, ऐसे में कोई बड़ा धमाका करने की ज़रूरत है। गेंदबाजी की मैं बात इसलिए कर रहा था मैं।
देखिए मुझे ऐसा लगता है सर कि खिलाड़ी तो दिलेर है, क्योंकि अगर आपको फर्स्ट डाउन कप्तान अपनी जगह पे भेजता है, वहां पर जाके आपने, क्योंकि पंत को भी भेजा था, उन्होंने नहीं कुछ किया, लेकिन इन्होंने 50 मारा था।
जी। जी देखिए अब बिल्कुल जाहिर सी बात है जी, जाहिर सी बात है ऋतिक, और यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि चलिए बल्लेबाजी में एक संभावना में नजर आ गई, लेकिन गेंदबाजी में भी आपको दिखाना पड़ेगा, क्योंकि हार्दिक पांड्या ने ये करिश्मा बार बार किया है, तो ऐसे में इनको भी ये करना पड़ेगा, क्योंकि हार्दिक पांड्या जब टीम में वापस आएंगे तो उनको इनको अपनी जगह बचाना मुश्किल हो जाएगा।
बिल्कुल, अगर आप ऑलराउंडर हैं। जी हाँ जी हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए इस पर। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि शिवम दुबे का हम सब ने मैचेस देखा। शिवम दुबे जब इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज की टी ट्वेंटी मैच में खेलने खेलते थे कि उस वक्त भी हम सबको नहीं पता था कि ये खिलाड़ी क्या करेगा, क्योंकि गेंदबाजी की बात करें तो कुछ ज्यादा कमाल नहीं कर पाए। अठहत्तर रन इन्होंने सबसे ज्यादा टी ट्वेंटी में दे दिए और चार ओवर मैच किए थे, और यानी कि आप समझ सकते हैं चौबीस गेंदों में अठहत्तर रन इन्होंने दिए और विकेट नहीं लिया कोई भी। तो कहीं ना कहीं कप्तान के लिए बहुत भारी साबित हुए। लेकिन कप्तान ने अगर इनको बल्लेबाजी करने अपनी जगह पर भेजा था, जब विराट कोहली ने नंबर तीन पर बल्लेबाजी करने भेजा, फर्स्ट डाउन भेजा, तब जाकर इन्होंने तगड़ी बल्लेबाजी की और साथ ही साथ इन्होंने 50 भी मारा था, 50 प्लस इनका स्कोर था और कहीं ना कहीं बता दिया था। जब दादा खुद कहते हैं कि नंबर तीन चार पे बल्लेबाज बनते हैं तो उन्होंने किया, तो एक कड़ी तो हमें दिख गई कि ये बल्लेबाज के तौर पर तो निश्चित तौर पर बिल्कुल बेस्ट है, लेकिन अगर आप ऑलराउंडर हैं, ऑलराउंडर का तगमा आपके ऊपर लगा है, तो आपको गेंदबाजी में भी वही जलवा बिखेरना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप ऑलराउंडर बेहतर हैं तो आपको बल्लेबाजी और गेंदबाजी बेहतर आनी चाहिए। तो पांड्या से कंपैरिजन पे, प्रतिद्वंदिता पे उन्होंने कहा कि मैं इस बारे में नहीं सोचता, मेरी एक अपनी एक परछाई है, मैं जरूर उस पर काम करूंगा और देखते हैं क्या कुछ करते हैं पांड्या के एब्सेंस में वापस से Shivam Dubey India versus Sri Lanka की टी ट्वेंटी सीरीज में। तो फिलहाल के लिए दीजिए इजाजत, इजाजत और स्पोर्ट्स रिलेटेड तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए next9sports।